नायक भोपों द्वारा रावन अत्ता वाद्दे के साथ बाची जाने वाली राजस्तान की सबसे लोग प्रिये फड़ है तो पापुजी की फड़े सबसे लोग प्रिये फड़ है नेक्षमरा मंदन द्वारा रचिते वास्तुकला के जिस गरंट में मूर्तिकला की जानकारी मिलती है वह गरंट है तो ये रूप मंदन गरंट है जिसमें वास्तुकला की जानकारी मिलती है नेक्षमरा उद्धेई परियुक्ते होता है तो ये दीमक है तू परियुक्ते होता है नेक्षमरा सरस्थनात्मक दिरश्टी से अरावली प्रवश्रंकला किस सरस्थना का करम है नेक्षमरा निम्न में से अंतर परवर्तिय मेदाने नहीं है तो कापासने अंतर परवर्तिय मेदाने नहीं है नेक्षारा राज्ये में तस्तरी नुमा बेसिन में बसा हुआ नगर है तो ये उद्यपुर नगर है जो की तस्तरी नुमा बेसिन में बसा हुआ है नेक्षारा राज्यस्तान में रेलवे ट्रेनिंग स्कूले कहां इस्तित है तो ये उद्यपूर में इस्तित है नेक्समरा राजस्तान में पाई जाने वाले खनीजी जैसे जिफसा में रोक फोस्वेटी एव में पाई राड किसे निर्माण में आवशक है तो ये रासाइने के उवरक के निर्माण में आवशक है नेक शमरा पलाना किसके लिए प्रसिद है तो ये कोईले के लिए प्रसिद है पलाना नेक शमरा राजस्तान में सुपर क्रिटिकल तापिय विदुद्ग्र है इस्तित है तो ये छाबडा औरे सूरतगड में इस्तित है सुपर क्रिटिकली तापिय विदुद्ग्र है नेक्शारा राजस्तान का पहला गिरल लिगनाइट थर्मल पावर प्रोजेक्टी इस्तित है तो ये बार्ड मेर जिले में स्तित है गिरल लिगनाइट थर्मल पावर प्रोजेक्टी है नेक्षमरा राजस्तान का धातु नगर कहलाता है तो नागोड़ जी लोग को कहते हैं धातु नगर की नाम से नेक्षमरा इस्पेशल कंपोनेंट प्लांटे विकास से संबनित है तो ये अनुचुचित जाती के विकास से संबनित है कोशन है निम्न पंगती किसके लिए प्रसीद है? चूडावत मांगी से नानी सिर काट देगी हो शुत्रानी तो ये सहल कमण के लिए प्रसीद है नेक्शमणा ब्रिटिश काल में पहली नगरपाली का इस्ताफित हुई थी तो ये आबू में स्थाबिद हुई थी पहली नगरपाली का नेक्शामरा निरते जो के वले पुर्शों दुवारा किया जाता है तो ये कच्छी गोड़ी निरते है जो के पुर्शों के दुवारा किया जाता है नेक्शामरा निम्नांकित में से कौन सा इसमारा के वर्श 2010 में विश्व धरोर में समयलिते कर लिया गया था तो ये वेदशाला है जिसे हमें जंतर मंतर के नाम से जानते हैं जो कि जेपुर में स्थित है इसे विश्व धरोर में शामिले किया गया था सन 2010 में नेक्षमरा लूनी बेसी ने किस शेत्र में हैं तो ये बेसी ने गोड़वाड़ा शेत्र में स्थित है लूनी बेसी ने जहां से लूनी नदी गुजती है नेक्षमरा चापी सिचाई प्रियोजना का समन्दि किस जिले से है तो ये जहालावाड जिले से समन्दित है चापी सिचाई प्रियोजना नेक्षमरा लाल मिर्च के लिए कौन सा शेत्र प्रसिद है तो इसके लिए मतानिय शेत्र प्रसिद है लाल मिर्च के लिए झाल के...